दोस्तों, यहाँ पर अगर देखते हैं आप, जैसे ही आपके मोबाइल में आप ज़ेरोधा का एप्लीकेशन यहाँ पर लॉगिन करते हैं तो जो उसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस है तो कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा। उसके बाद में आपने क्या करना है कि आप अगर Nifty, bank Nifty, fin Nifty, finance Nifty, इन सब में, मिड कैप निफ्टी, इन सब में अगर इंडेक्स में Trading करते हैं तो क्या आपने क्या करना है कि इसका मैं एक एग्जांपल बताता हूँ कि आपने वॉच लिस्ट में कैसे ऐड करना है उसको। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि यहाँ पे जाकर आपने सबसे पहले आपके इसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी जो भी आप या तो किसी स्टॉक में Trading करते हैं तो उसको यहाँ पर ऐड करना है। मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ निफ्टी। जैसे ही आप यहाँ पर निफ्टी डालेंगे, निफ्टी 50, तो यहाँ पर ये ओपन हो जाएगा। तो हमने इसको सबसे पहले यहाँ पर आपने क्या करना है कि इसको ऐड करना है आपके वॉच लिस्ट में। आपने इसको वॉच लिस्ट में ऐड किया, उसके बाद में आपने बैक जाना है। तो ये जो मेथड है ये सभी इसमें आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं आज ये जो है एग्जांपल तो निफ्टी के लिए बता रहा हूँ। तो उसके बाद में आपने क्या करना है, ये आपके वॉच लिस्ट में निफ्टी ऐड हो गया। उसके बाद में क्या करना है, अभी यहाँ पर अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो मार्केट अभी क्लोज है, लेकिन मैं आपको जो स्ट्राइक प्राइस होता है तो उसको कैसे सेलेक्ट करना है या तो उसको कैसे ऐड करना है इसके रिगार्डिंग आपको बताऊंगा। यहाँ पे अगर देखते हैं तो निफ्टी 50 अभी कितना शुरू है, 19,600 के ऊपर शुरू है, यानी कि अभी मार्केट भले क्लोज है लेकिन जो करंट प्राइस है तो इसके ऊपर क्लोज हुआ है ये 19,664 इसके ऊपर। तो आपने क्या करना है कि ये जो 19,600 है तो इसमें क्या होता है कि इसका स्ट्राइक प्राइस कैसे होता है, तो 19,650, 19,700, 19,800 इस तरह से होता है। बैंक निफ्टी में कैसा होता है, 45,700, 45,800 इस तरह से। तो आपको लगता है कि यहाँ पे अगर जाएंगे निफ्टी 50 में तो यहाँ पर आपको चार्ट देखना है उसका, तो आपने इसके ऊपर पहले तो क्लिक करना है, यहाँ पर व्यू चार्ट के ऊपर क्लिक करना है। व्यू चार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये थोड़ा यहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है उसका जो चार्ट है तो वो लोड होने में। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये अभी डिफ़ॉल्ट में जो क्या होता है कि ऐसे चार्ट आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो होता है तो ये आपको क्या जो चार्ट है तो ये पूरी तरह से आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि निफ्टी, बैंक निफ्टी अभी फ़िलहाल क्या कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखते हैं तो आपको लगता है कि अभी उन्नीस हज़ार ये छः सौ सेवेंटी थ्री इसके ऊपर निफ्टी अभी जो करंट प्राइस है तो ये है। तो आपको लगता है कि उन्नीस हज़ार छः सौ तिहत्तर से ऊपर प्राइस जो है तो निफ्टी जो है तो क्या करने वाला है कि उन्नीस हज़ार सात सौ या तो उन्नीस हज़ार सात सौ पचास या तो उन्नीस हज़ार आठ सौ के ऊपर जाने वाला है। तो आपने क्या करना है, इसको बैक जाना है और यहाँ पर आपने स्ट्राइक प्राइस जो होता है तो यहाँ पर क्या करना है आपने उन्नीस हज़ार, मैं समझता हूँ उन्नीस हज़ार आठ सौ के ऊपर जाना, जा, जाने वाला है निफ्टी। तो यहाँ पर मैं उन्नीस हज़ार आठ सौ इस तरह से मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि उन्नीस हज़ार आठ सौ जो है तो यहाँ पर ये वीकली मंथली ये जो सभी जो होते हैं तो ये इसके स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आपने क्या करना है, इसको जो है तो यहाँ पर ऐड करना है। ऐड करने के बाद में जो है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि वो जो आपकी स्ट्राइक प्राइस है तो यहाँ पर वो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। उसके बाद में अब आपने क्या करना है कि इसको हमने बाय या तो सेल यहाँ पर कैसे डिसीजन लेंगे, तो इसके लिए आपने क्या करना है, ये जो हमने अभी यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस जो है तो इसको सेलेक्ट किया, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो है तो यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, एक है बाय का और एक सेल का। आप अगर सिर्फ ऑप्शन बायर है तो आपने यहाँ पर बाय के ऊपर क्लिक करना है। बाय के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अगर देखेंगे तो जो निफ्टी है तो उसका एक लॉट जो है तो वो कितने का है, यानी कितने क्वांटिटी का होता है, वो पचास क्वांटिटी का होता है। तो यहाँ पर जो है तो आपको मल्टीप्लाई में क्वांटिटी डालना पड़ेगा, यानी कि पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ इस तरह से। आप इसको जो है तो पच्चीस या तीस इस तरह से नहीं डाल सकते, आपने इसको लॉट में डालना पड़ेगा, यानी कि सौ या तो डेढ़ सौ इस तरह से। तो यहाँ पर अगर समझो हमको एक लॉट ही लेना है तो यहाँ पर अगर देखते हैं तो इसको हमने लॉट डाल दिया। अब जो है तो इसको जो प्राइस है आप कौन से प्राइस पे इसको यह करना चाहते हैं तो इसके ऊपर आप प्राइस भी यहाँ पर आपके हिसाब से डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप मार्केट ऑर्डर में इसको अगर एग्जीक्यूट करना चाहते हैं ट्रेड को, तो आप सीधा यहाँ पर इंट्राडे में मार्केट ऑर्डर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है तो ये प्राइस यहाँ पर नहीं आएगा, यानी कि जो मार्केट में जो रेट उस का प्राइस का प्राइस जो है तो वही यहाँ पर कंसिडर करेगा और आपका जो है ऑर्डर तो यहाँ पर जो है तो उसके बाद में आपने क्या करना है कि नीचे थोड़ा आएंगे तो यहाँ पर क्या है कि मार्जिन आपको एक अगर लॉट लेना है तो इस प्राइस से कितना लॉट लगेगा, उस लॉट के लिए कितना आपको मार्जिन लगेगा यानी पैसा लगेगा, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। उसके आगे जो है तो आपको एक लॉट के लिए बाय करने के लिए चार्जेस कितने लगेंगे उसके बारे में यहाँ पर दिखाई दिया है। तो उसके बाद में है कि आपने क्या करना है कि अभी तो मार्केट जो है तो बंद है, इसको फिर आपने क्या करना है कि यहाँ पर जो है तो स्वाइप स्वाइप टू बाय करना है, तो ये क्या हो जाएगा, बाय हो जाएगा इस तरह से। अभी मार्केट जो है तो फिलहाल क्लोज है, that's why यहाँ पर वो नहीं लेगा। तो आप लाइव मार्केट में इस तरह से कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर अगर देखेंगे तो लिमिट में, तो ये लिमिट ऑप्शन जो है तो लिमिट में क्या करना है, अपने लिमिट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है तो आपके हिसाब से यहाँ पर प्राइस डालनी है साठ या तो पैंसठ इस तरह से, ताकि जब भी प्राइस जो है तो इस आपने जो डिसाइड प्राइस ये किया है तो उसके ऊपर आएगा तो आपका ऑर्डर जो है तो वो इमिडिएटली एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो उसके बाद में क्या है कि यहाँ पर ई एस एल है, यानी कि आप अगर जो एस एल मतलब स्टॉप लॉस ऑर्डर, इसके ऊपर भी आप प्राइस आपका डिसाइडेड प्राइस ये करके आप यहाँ से आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसके बाद में है एस एल एम यानी कि स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यहाँ पर एक दूसरा एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा ओवरनाइट। ये ओवरनाइट इंट्राडे में तो ये होता नहीं है आमतौर पे, लेकिन आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं आप उसके आगे तो ए एम ओ यानी कि यहाँ पर जो ऑप्शन है तो ये ए एम ओ, आइसबर्ग, ये किस लिए इस्तेमाल होते हैं। जो अगर आपको आइसबर्ग का मतलब होता है कि आपको अगर बहुत बड़ी क्वांटिटी लेनी है तो उसके लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन एक लॉट या तो दो लॉट के लिए जो है या तो उससे ज़्यादा भी आपको लेना है तो यहाँ पर जो है तो आपके आपने रेगुलर को ही यहाँ पर इस्तेमाल करना है। उसके बाद में क्या है, अब आपको कैसे समझेगा कि आपको जो है, थोड़ा मैं पीछे आता हूँ और यहाँ पर अगर देखते हैं तो उन्नीस हज़ार छः सौ है, तो उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर जितने भी सारे प्राइस होते हैं तो वो क्या होते हैं, अगर आपको लगता है कि आपको क्या करना है कि आपको लॉन्ग जाना है यानी कि कॉल बाय करना है, तो उन्नीस हज़ार छः सौ के ऊपर जो होते हैं तो ये क्या हुए, ये ओ टी एम होते हैं। तो आपने O T M, I T M, A T M इन सब के बारे में आपको नॉलेज होना ज़रूरी है। तो इसके लिए आप जो है तो मेरे बाकी के वीडियो देख सकते हो। उसके बाद में है यहाँ पर आपको समझो इंडेक्स में नहीं करना है, आपको किसी जो है पर्टिकुलर स्टॉक में ट्रेड करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं ये, ये करता हूँ H D F C bank, तो यहाँ पर आप H D F C bank इसको भी क्या कर सकते हैं कि इसको आपके वॉच लिस्ट में यहाँ से ऐड कर सकते हैं। और जो तरीका है बाय सेल का तो वो सेम ही है, लेकिन इंडेक्स में Option Trading में क्या होता है, आपको स्ट्राइक प्राइस के ऊपर ट्रेड करना होता है और जब आप स्टॉक में ट्रेड कर रहे होते हैं तो आपको जो है तो सिर्फ जो उस पर्टिकुलर स्टॉक का प्राइस है तो उसके ऊपर आपको ट्रेड करना होता है, जो करंट प्राइस है उसके ऊपर। तो अब मैंने क्या किया, H D F C bank के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पर आपको बाय करना है तो आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर जो होता है इसमें लॉट नहीं होता है, आपको क्वांटिटी होती है। आप यहाँ पर 10 क्वांटिटी, 12, 13 इस तरह से भी कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप स्वाइप करेंगे तो ये आपके ऑर्डर लग जाएगी। उसके बाद में आपको समझो H D F C bank को सेल करना है तो प्रोसेस वही सेम है। यहाँ पर आपको सेल के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपने क्वांटिटी इंटर करना है और क्वांटिटी इंटर करने के बाद में जैसा मैंने आपको ये तो जैसे आपको बताया कि ये मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर, ये सेल, ये क्या होता है, तो ये सेम ही है। उसके बाद में आपने स्वाइप टू सेल करना है और आपका जो ऑर्डर है तो आपने अगर यहाँ पर मार्केट ऑर्डर पे सेलेक्ट किया है तो जो करंट प्राइस है जो चल रहा है तो उसके ऊपर ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो इस तरह से आपका जो ज़ीरोधा है तो ज़ीरोधा का इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। And that's it guys in this video. आपको किसी भी ऐप में या तो किसी भी Trading प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, ज़ीरोधा हो या तो अपस्टॉक हो या तो ग्रो ऐप हो, किसी के भी जाएंगे तो आपको थोड़े बहुत फंक्शन जो होते हैं तो इधर उधर मिल जाएंगे, लेकिन काम जो है तो वो एक ही करते हैं, बाय और सेल का। ये बात अलग है कि आपको ऐप में जाकर ऑर्डर कैसे लगाना है, बाय करना है या सेल करना है, लेकिन उसके लिए आपको ये समझ में आना चाहिए कि प्राइस जो है तो ऊपर जाने वाला है या तो नीचे जाने वाला है। ले उसके लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस का आना, Price Action का आना, लॉट साइजिंग, रिस्क मैनेजमेंट, आपके Trading साइकोलॉजी जो होती है तो लाइव मार्केट में आपके साइकोलॉजी पर कंट्रोल करना ये बहुत ज़रूरी होता है। उसके लिए आपको इन सब का नॉलेज होना ज़रूरी है। आप अगर इसके बारे में सीखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जो अदर वीडियोज़ है उन्हें देख सकते हैं। और आप अगर Stock Market को और Trading को अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आप मेरे कोर्स को ज्वाइन करने के बारे में भी सोच सकते हैं, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके ऊपर क्लिक करके आप इसकी डिटेल चेक कर सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप या तो ईमेल के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। So thanks for watching, see you in the next video.